2019 लोगसभा चुनाओं के ठीक पहले कांग्रेस ने प्रियंगा गांधी को बहुत बड़ी जुम्मेदारी सौपती है प्रियंगा को पार्टी का महासच्यू बनाने के साथ ही उत्तर प्रदेश का प्राभारी भी बनाये गया है और कांग्रेस केस फैसले ने राजनितिक गलियारों में हलचल मचा दी है आईए इसी बीच हम जानते हैं प्रियंगा गांधी और राबर्ट वाडरा की लव स्टोरी के बारे में इन दोनों की लव स्टोरी किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं है प्रियंगा गांधी तेरा वर्ष की उम्र में पहली बार राबर्ट वाडरा से मिली थी इसके बाद धीरे धीरे दोनों की बाच्ची शुरू हुई दोस्ती और मुलाखातों का सिलसला बढ़ता गया और ये दोस्ती कब प्यार में बदल गई पता ही नहीं चला दोनों का रिष्टा काफी मजबूत हो गया राबर्ट वाडरा दुआरा एक मैगजीन को दिये गए इंट्रिव में इस राज से परदा उठाये गया था उन्होंने बताया था कि जब वह ब्रिटिश स्कुल में साथ पढ़ते थे तो दोनों के बीच मुलाखात होई और बाचित बढ़ती गई दोनों एक दूसरे के करीब आ गए लेकिन अफेयर के दिनों में राबर्ट प्रियंका और अपने रिष्टे के बारे में किसी चच्चा नहीं करते थे कुछ समय बाद प्रियंका और राबर्ट ने अपने अफेयर के बारे में घरवालों को बता दिया लेकिन राबर्ट वाडरा के पितार इस फैसले से खुश नहीं थे हाला कि बाद में उमान गए और 1903 में दोनों ने शादी कर ली नमस्कार दोस्तो अगर आपने अभी तक हमें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में बैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे घमासान से जोड़ी हर ताजा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे